जम्मू की विकास यात्रा और अधिक क्वालिटेटिव बन पाएगी, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है।
तो आपको कुछ तस्वीरें दिखाते हैं पहले इस मसले से जुड़ी हुई मिशन कश्मीर पर modi का जो मास्टर स्ट्रोक है उसको लेकर किस तरह से प्रतिक्रियाएं और किस तरह के हालात। एक तरफ बाढ़ से बदहाल जम्मू कश्मीर, उसके बाद राहत पैकेज का ऐलान प्रधानमंत्री की तरफ से, आसमान से निगरानी भी की गई, राहत कार्यों का जायजा भी लिया, बचाव में सेना को उतारा गया और उसका, उसकी पल पल की अपडेट पीएम तक पहुंचती रही। उसके बाद अब श्रीनगर में दिवाली मनाने का ऐलान प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने किया है और चुनाव पर भी नजर है प्रधानमंत्री की। एक मिशन के तौर पर प्रधानमंत्री का यह दौरा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र modi इस बार दिवाली जम्मू कश्मीर के बाढ़ पीड़ितों के बीच मनाएंगे। ये जानकारी खुद नरेंद्र modi ने ट्विटर के जरिए दी है। वहीं सीएम उमर अब्दुल्ला ने पीएम के इस फैसले का स्वागत किया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने इस बार दिवाली कश्मीर के बाढ़ पीड़ितों के साथ मनाने का फैसला किया है। modi गुरुवार को कश्मीर जाएंगे और दिवाली के दिन बाढ़ प्रभावित लोगों के साथ रहेंगे। modi ने खुद ट्विटर पर इसकी जानकारी दी। प्रधानमंत्री ने ट्विटर पर लिखा, 23 अक्टूबर को दिवाली के दिन कश्मीर में रहूंगा और उन भाई बहनों के साथ रहूंगा जो दुर्भाग्यपूर्ण बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। modi की इस घोषणा के साथ ही घाटी में सुरक्षा व्यवस्था और बढ़ा दी गई है। वहीं जम्मू और कश्मीर के सीएम उमर अब्दुल्ला ने modi के इस फैसले का स्वागत किया है। उमर ने भी ट्विटर पर ही modi के घाटी दौरे पर अपना नजरिया रखा। उमर ने ट्विटर पर लिखा, मैं नरेंद्र modi के निर्णय की सराहना करता हूं कि वो जम्मू कश्मीर के बाढ़ पीड़ितों के साथ श्रीनगर में दिवाली मनाएंगे। खास बात यह है कि कश्मीर में इसी साल के आखिर तक चुनाव होने हैं और कुछ लोग प्रधानमंत्री की इस पहल को इससे जोड़कर भी देख रहे हैं। राज्य की विपक्षी पार्टी पीडीपी ने कहा कि अगर modi ईद में आते तो बेहतर होता। तो कांग्रेस के शशि थरूर ने दौरे की टाइमिंग पर सवाल उठाते हुए कहा कि ये पहल तब और अच्छी लगती अगर राज्य में चुनाव न होने होते। जबकि एनसीपी के तारिक अनवर ने कहा कि modi को बाढ़ पीड़ितों के साथ दिवाली मनाने से ज्यादा उनके पुनर्वास के बारे में तेजी से काम करते तो बेहतर होता।
चलिए, अच्छी बात है, ऐसा वो सोचते हैं, लेकिन दिवाली सेलिब्रेट के बजाय वहाँ लोगों के लिए रिलीफ के लिए काम होता, उनको बसाने का काम होता, उनके जो नुकसानात हुए हैं उसकी पूर्ति की जाती तो बेहतर था।
हालांकि पीएम के इस दौरे से कश्मीर के लोगों को हौसला जरूर मिलेगा। साथ ही modi बाढ़ पीड़ितों के साथ दिवाली मनाकर उनको ये बताना चाहते हैं कि वे उनके साथ हैं। मालूम हो कि बाढ़ में लाखों लोग बेघर हो गए थे और करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ था। लोग आज दोबारा अपनी जिंदगी को पटरी पर लाने की कोशिश कर रहे हैं।
News Express के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
तो बहुत कुछ नया होने वाला है इस बार दिवाली पर। प्रधानमंत्री पहली बार जा रहे हैं श्रीनगर और वहां पर जो बाढ़ प्रभावित लोग हैं उनसे भी मिलेंगे और उनके बीच प्रधानमंत्री दिवाली मनाएंगे, खुशियों का त्यौहार मनाएंगे और इसको लेकर उत्साह कश्मीर के लोगों में भी है और उमर, उमर अब्दुल्ला ने भी इस बात का स्वागत किया है। चर्चा हम कर रहे हैं, रूबी अरुण जी हमारी इनपुट एडिटर इस वक्त हमारे साथ हैं। रूबी जी, एक तरफ देश में आ, जो है आ, आतंकी हमले का अलर्ट, दूसरी तरफ सीमा पार से लगातार सीज फायर का उल्लंघन और उसके बीच कश्मीर को पटरी में पटरी पर लाने की एक मंशा और इन सब के बीच अचानक से एक इलेक्शन की डेट्स नजदीक हैं। क्या ये माना जाए कि ये कोइंसिडेंस है, ये ये सब कुछ एक प्लानिंग के तहत हो रहा है सब?
राजीव, आपदा तो प्लानिंग के तहत नहीं आ सकती है और विधानसभा चुनाव के भी तारीख तय होते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, जो राजनीति के आरोप लग रहे हैं तो राजनीति ये है, पर काबिल तारीफ राजनीति है, बहुत सकारात्मक राजनीति है। नरेंद्र मोदी वैसे भी जिस तरह की राजनीति के माहिर हैं, वो भावनात्मक और आत्मीय राजनीति के बड़े सफल खिलाड़ी हैं और वही एहसास दिलाने वो जम्मू कश्मीर भी जा रहे हैं।
हम्म।
दिवाली जैसा पर्व जो आमतौर पे हिंदुओं का पर्व माना जाता है और इसमें मुस्लिम भाई भी बहुत खुशी से शरीक होते हैं हमेशा से ही, तो जम्मू कश्मीर में जाकर के दिवाली मनाना और वहाँ पे अपनी मौजूदगी से पड़ोसी देशों को ये एहसास दिलाना बगैर किसी चेतावनी के, बगैर किसी कड़े लहजे के कि देखो ये हमारा हिस्सा है, ये राज्य हमारे देश का अंग है और हमारी गंगा जम, जमनी तहजीब का ये परिचायक है। नवाज शरीफ पिछले दिनों गए और सीमा पे जो हरकतें होती रहीं, पाकिस्तानी सैनिकों ने जो हरकतें की, तो उसकी शिकायत उन्होंने दूसरे शब्दों में भारतीय सैनिकों पे आरोप मढ़ करके संयुक्त राष्ट्र में की। वहां जाकर के उन्होंने रोना रोया, लेकिन नरेंद्र मोदी ने बगैर कुछ कहे सिर्फ अपनी इस घोषणा से खलबली मचा दी है। दिवाली होली जैसे त्यौहार हम आमतौर पर अपने आत्मीय जनों और घर में मनाते हैं, तो जम्मू कश्मीर में जाकर के दिवाली मनाना ये जाहिर करता है कि नरेंद्र मोदी ये कहना चाहते हैं सिर्फ अपने वहाँ रहने से कि ये हमारा घर है और यहाँ के लोग भारत के बासिंदे हैं।
हम्म।
तो ये बहुत मजबूत संदेश है।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात कि जो दिए रोशन होंगे वो नई उम्मीद भी लाएंगे लोगों के मन में, लेकिन एक बड़ी चुनौती है राजीव वहाँ पे। सबसे बड़ी चुनौती ये है कि बाढ़ के कारण लोगों के घर बिल्कुल नष्ट हो गए हैं, सर्दियां शुरू हो गई हैं, वहाँ पे बर्फबारी शुरू होगी, तो घरों का बनना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
तो वहाँ के लोगों की ज़िंदगी में तभी रोशनी आएगी जब नरेंद्र मोदी वहाँ जाकर के दिए तो जलाएं ही, साथ ही उनके घरों का भी वो इंतजाम करें ताकि जल्दी से जल्दी उन्हें सर ढकने की छत मिल सके।
हम्म। मतलब राहत काम में तेजी आए और इसके लिए स्पेशल पैकेज का ऐलान भी प्रधानमंत्री मोदी कर सकते हैं। इसके पहले भी वो एक बड़ी धनराशि जो है उसके उसको पैकेज के तौर पर आ, उसकी घोषणा वो कर चुके हैं कश्मीर के लिए और वहां पर जो बाढ़ प्रभावित हैं उनके पुनर्वास के लिए तमाम योजनाओं का जिक्र भी किया है। कमर आगा साहब, आपके पास आऊंगा। एक नेक मंशा लेकर जा रहे हैं प्रधानमंत्री, आ, लेकिन हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने वहां पर एक हड़ताल की है उसी दिन तेईस तारीख को। आप कह रहे थे एक बड़ा मैसेज देने की कोशिश भी है, बड़े कैनवस पे सारी चीजें देखी जा रही हैं इस वक्त। आ, एक तरफ विघटनकारी लोग हैं वहां पर, जिस तरह की परिस्थिति बनी, बाढ़ की आपदा और उसके बाद आ, सीमा पर जिस तरह के हालात हैं, किस तरह के मैसेज देने की कोशिश करेंगे प्रधानमंत्री?
देखिए, दो तीन चीज़ें हैं। पहली बात तो ये कि सेना ने जो वहाँ कार्य किया था उसकी बड़ी सराहना हुई और वहाँ पे लोगों ने सेना का जय जयकार भी किया।
हम्म।
ये बड़ा बहुत समय के बाद ऐसा हुआ है कश्मीर में और एक बड़ा अच्छा माहौल है। तो मैं समझता हूँ उस माहौल को आगे बढ़ाना, उसमें जाना, ये एक अच्छी बात है। दूसरी बात यह है कि सतर्क रहने की भी ज़रूरत है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये अलगाववादी शक्तियाँ जो हैं, जो हड़ताल की कॉल दे रही हैं, या आतंकवादी शक्तियाँ जिनका सीधा रास्ता रिश्ता जो है पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है, और फिर पाकिस्तान की सेना की लगातार फायरिंग दिवाली से पहले ऑलरेडी शुरू हो चुकी है, तो इनसे सतर्क रहने की भी बहुत ज़रूरत है, ख़ासतौर से वैली के अंदर या दूसरी जगहों पे ये कुछ ऐसी भी हरकतें, सिविल कर्फ्यू भी लगाने की कोशिश करेंगे ये अलगाववादी, और इस पूरी उनके जो जो मिशन है उसको डिसरप्ट करने की बहुत बड़ी साजिश वो रच रहे होंगे, जिसको बाहर से भी सपोर्ट मिल रही होगी।
हम्म।
तीसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा, जिसका जिक्र अभी रूबी जी ने भी किया, कि ये जो राशि जा रही है इसकी एक पीएमओ को या किसी एक ऐसी सेंट्रल बॉडी को मॉनिटरिंग भी करनी चाहिए।
हम्म।
जम्मू कश्मीर अभी बहुत से दूसरे ऐसे सूबों की तरह वहाँ पे भी करप्शन बहुत डीप रूटेड है। कहीं ऐसा ना हो कि जो पैसा जा रहा है आधे से ज़्यादा पैसा इसका भ्रष्टाचार में इधर से उधर हो जाए। तो मैं समझता हूँ एक मान उनको चाहिए कि एक मॉनिटरिंग कमेटी भी बनाएं जो इस पैसे का मॉनिटरिंग करें कि इसका सही इस्तेमाल हो रहा है या नहीं है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
और मैं समझता हूँ सतर्क रहने की ज़रूरत है। दौरे का बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ने जा रहा है।
हाँ।
ये कितनी ही कोशिश कर लें इसको, अगर ये जितनी भी कोशिश करेंगे इसको सबोटाज करने की।
हाँ। लाजमी है, इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा और इस बात को लेकर, इस बात की संभावना वहां के लोगों ने भी व्यक्त की है।
जी जी
उन्होंने कहा है कि हमें इस बात की खुशी कि प्रधानमंत्री इस खास पर्व पर यहाँ आ रहे हैं, हम लोगों के बीच रहेंगे।
जी
श्याम जाजू साहब, एक नेक मंशा से प्रधानमंत्री वहां पर जा रहे हैं, बाढ़ पीड़ितों के बीच रहेंगे, बहुत सारी बातें वो करेंगे, आ, उनके सुख दुख को और कश्मीर की जिंदगी को फिर से पटरी पर लाने की वो कोशिश करने जा रहे हैं।
जी।
और दूसरी तरफ इस तरह का विरोध कहा जा रहा है कि राजनीतिक रंग देने की कोशिश है, ये सब क्यों?
इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि कई तो प्रसंग ऐसे होते हैं क्या नहीं, जब वो बॉर्डर पे कुछ प्रसंग आता है, सिक्योरिटी का विषय रहता है, नहीं ऐसी नैसर्गिक नेचुरल आपत्ति आती है, तो ऐसे विषयों को राजनीति के परे सोचना चाहिए।
हम्म। हम्म। हाँ।
modi जी ने यही सोचा है, भाई दिल्ली हो या श्रीनगर, मेरा देश मेरा घर, ये जो हमारा नारा है वो वो सही करने जा रहे हैं।
हम्म।
आज तक कोई प्राइम मिनिस्टर को ये ध्यान में क्यों नहीं आया?
और जो वहां के लोगों को हमदर्द करने जा रहे हैं, वहां के उनको पीड़ा बांटने के लिए जा रहे हैं, ये कितनी बड़ी बात है। और modi जी जब जाते हैं तो उन्होंने जब सार्क देशों के प्रतिनिधियों को यहां पर बुलाया था तो केवल सेलिब्रेट करने नहीं बुलाया था, तुरंत पहले दिन से वहां की विदेश नीति का कामकाज शुरू हुआ था।
हम्म। हाँ।
वैसे ही ये जब वहां जाएंगे तो वहां जो जो कार्य चल रहा है, राहत कार्य चल रहा है और उसमें क्या आवश्यकता है, वो लोगों को क्या देने की आवश्यकता है, ये सब बातें करके उसका भी जायजा लिया जाएगा, लोगों को कनेक्ट किया जाएगा और लोगों को इस संकट से बाहर उबारने के लिए आपका एक सच्चा ईमानदार नेता आज दिल्ली में बैठा है जो आपकी चिंता कर रहा है, आपके दुख बांटने के लिए आया है। ये बहुत बड़ी बात modi जी करने जा रहे हैं, इसकी पूरी दिल खोल के सराहना होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
सब पार्टियों को इसका अनुसरण करने की आवश्यकता है।
हम्म।
ये छोड़कर प्रेजुडाइज माइंड के सोचकर अपनी छोटी सोच, केवल वोट बैंक के पॉलिटिक्स सोचने वाले पार्टी को इसकी संवेदना ध्यान में नहीं आएगी, उनको इसकी संवेदना भी नहीं है, सहवेदना भी नहीं है, इसलिए उसमें उनके जी।
हम्म। हम्म। ठीक है, संवेदना अलग है और सियासत अलग है, इन दोनों को हर बार जोड़कर देखना ये उचित नहीं है। प्रधानमंत्री modi ने जैसे ही ट्विटर पर जानकारी दी कि इस बार वो दिवाली जम्मू कश्मीर में मनाएंगे, वैसे ही उनके फैसले पर सवाल भी उठने लगे। किसी ने उनके फैसले का स्वागत किया तो किसी ने उनकी टाइमिंग पर ही सवाल खड़े कर दिए। सवाल उठा कि आखिर प्रधानमंत्री modi के इस फैसले के क्या मायने निकाले जाएं।
महाराष्ट्र और हरियाणा में रिकॉर्ड जीत दर्ज कराने के बाद जब प्रधानमंत्री ने ऐलान किया कि इस बार वो दिवाली जम्मू कश्मीर में मनाएंगे, तो सवाल उठने तो लाजमी थे कि आखिर जीत का जश्न मनाने की बजाय पीएम modi ने अचानक ये फैसला क्यों लिया? क्या महाराष्ट्र और हरियाणा के बाद BJP का अगला टारगेट मिशन कश्मीर है? क्या BJP इस बार घाटी में कमल खिलाने की तैयारी कर रही है? modi के कश्मीर में बाढ़ पीड़ितों के बीच जाने की खबर ने कई लोगों की नींदें उड़ा दी हैं।
प्रधानमंत्री जी इन सब बातों पे तो ट्वीट करते हैं, लेकिन आजकल पाकिस्तान के सीज फायर वायलेशन पे ट्वीट नहीं कर रहे हैं, चाइना के इनकर्शन पे ट्वीट नहीं करते हैं जिसके लिए वो एक्सपर्ट माने जाते थे। तो प्रधानमंत्री को उस पर भी कुछ ट्वीट करना चाहिए।
चलिए, अच्छी बात है, ऐसा वो सोचते हैं, लेकिन दिवाली सेलिब्रेट के बजाय वहाँ लोगों के लिए रिलीफ के लिए काम होता, उनको बसाने का काम होता, उनके जो नुकसानात हुए हैं उसकी पूर्ति की जाती तो बेहतर था।
कांग्रेस ने प्रधानमंत्री modi के फैसले की टाइमिंग पर सवाल उठाए हैं, तो वहीं जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने modi के फैसले को एक अच्छा कदम बताया है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि प्रधानमंत्री उनकी विशेष पैकेज की मांग को स्वीकार करेंगे। उमर अब्दुल्ला ने राज्य में बाढ़ से एक लाख करोड़ का नुकसान होने का दावा किया है और केंद्र से चौवालीस हजार करोड़ के पैकेज की मांग की है। मई में प्रधानमंत्री बनने के बाद ये modi का राज्य का चौथा दौरा होगा।
ज़ाहिर तौर पर राजनीतिक रूप से भी BJP के लिए यह दौरा खासा अहम होगा। माना जा रहा है कि महाराष्ट्र और हरियाणा के बाद अब झारखंड और जम्मू कश्मीर modi के निशाने पर हैं। इससे पहले महाराष्ट्र और हरियाणा के लिए भी खुद modi ने मैदान में उतरकर प्रचार की कमान अपने हाथों में ली थी और कई रैलियों करने के बाद दोनों ही राज्यों में परिणाम उनके हक में आए। बात महाराष्ट्र की करें तो अमेरिका दौरे के तुरंत बाद ही modi की बैक टू बैक रैलियाँ हुई। अकेले महाराष्ट्र में प्रधानमंत्री ने कुल 27 रैलियाँ की। modi ने मराठवाड़ा में पाँच, मुंबई और आसपास के इलाकों में पाँच, पश्चिम महाराष्ट्र में सात, विदर्भ में चार, उत्तर महाराष्ट्र में तीन, कोंकण में दो रैलियाँ की। पश्चिम महाराष्ट्र में सात रैलियाँ की और यहाँ की बहत्तर में से 24 सीटों पर कब्जा कर लिया। उधर हरियाणा में छाए भगवा रंग का श्रेय भी modi को देना गलत नहीं होगा, क्योंकि ये शायद modi मैजिक का असर है, जो पहली बार सूबे में BJP की सरकार बनने जा रही है। यहाँ modi ने 10 से ज़्यादा रैलियाँ की, जिसका परिणाम ये रहा कि 90 विधानसभा सीटों वाले इस राज्य में BJP को सैंतालीस सीटें हासिल हुई। जीटी करनाल रोड की 27 में से 22 सीटें BJP ने जीती। मध्य हरियाणा में भी 45 में से 16 सीटें BJP को मिली। दक्षिण हरियाणा की 18 में से 9 में BJP की जीत हुई। पीएम modi ने दोनों ही राज्यों में लोकसभा चुनावों की तरह ही रैलियाँ की और ये बता दिया कि विरोधियों का उनसे मुकाबला बेहद मुश्किल है। शायद यही वजह है कि modi के घाटी जाने के फैसले के बाद विरोधी पार्टियाँ उनके दौरे पर सवालिया निशान लगा रही हैं। फैसला चाहे राजनीतिक हो या भावनात्मक, उम्मीद तो यही है कि घाटी के जख्मों पर पीएम modi का ये दौरा मरहम लगाने में कामयाब होगा। Bureau report, news express.
तो modi श्रीनगर में मनाएँगे अपनी दिवाली इस बार, और ये एक मंशा भी है, इसमें एक मैसेज भी है और एक मिशन भी है। बहुत सारे सवाल भी खड़े हो रहे हैं और हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि modi जब यहाँ पर श्रीनगर में जा रहे हैं तो इस टाइमिंग पर क्यों जा रहे हैं, इसको लेकर विपक्ष सवाल खड़े कर रहा है। चर्चा हम लगातार कर रहे हैं। एक बार फिर से अपने गेस्ट के पास चलते हैं। कमर आगा साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे संक्षेप में आ, कि क्या ये माना जाए कि सरकार की तरफ से अगर इस तरह के अच्छे भावनात्मक और विकासशील फै, फैसले लिए जाते हैं तो क्या अब इस तरह के फैसलों पर प्रोत्साहन देने की एक परिपाटी, एक तरह की परंपरा अब बची नहीं क्या सिया, सियासत में?
नहीं, मैं समझता हूँ कि अपोजिशन का काम हमेशा से होता है, उसमें नुक्ताचीनी करना, उसके अंदर की कमियों को बताना।
हम्म। हम्म।
लेकिन यह है कि क्रिटिसिज्म जो है वो हेल्दी होना चाहिए और जिससे कि उससे फ़ायदा हो।
हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि वो क्रिटिसिज्म हो रहा है, कभी कभी तीखे कमेंट्स भी आप सुनने को मिलते हैं, लेकिन ये कि अपोजिशन का एक रोल होता है और मैं समझता हूँ कि हेल्दी क्रिटिसिज्म बहुत अच्छी बात होती है डेमोक्रेसी के अंदर।
हम्म। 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 ठीक है।
दूसरी बात यह कि इस किस्म का जो उनकी यात्रा है उसके ऊपर अभी तक किसी ने क्वेश्चन नहीं किया, सबने उनकी तारीफ की है, सभी पॉलिटिकल पार्टीज ने ये साफ-साफ कहा है कि वो जा रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है।
हम्म। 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 नहीं, ये भी कहा जा रहा है कि एक पॉलिटिकल माइलेज लेने की कोशिश की जा रही है।
और ये भी।
श्याम जाजू जी, आ, बहुत कम समय बचा है, हम चाहेंगे कि सबसे एक एक टिप्पणी ले लें, रिएक्शन ले लें। आपसे भी ये जानना चाहेंगे कि क्या आ, एक नई तरह की परिपाटी की शुरुआत प्रधानमंत्री करने जा रहे हैं, उसको प्रोत्साहन मिलना चाहिए?
निश्चित रूप से नरेंद्र मोदी जी की ये पहल जो है ये काबिले तारीफ है।
हम्म।
दुख के और दर्द के समय लोगों के साथ जाना, उनके प-, ये उनके दुखद प्रसंग में उनके साथ रहना, इसका एक एहसास देना कि हम आपके साथ हैं, ये बहुत बड़ी बात है।
ठीक है रूबी अरुण जी, आ, क्या लगता है कि जिस तरह से दिल जीतते आए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, चाहे वो अमेरिका में चाहे नेपाल में, कश्मीर का दिल भी जीत पाएंगे?
राजीव, मैं ये कहना चाहूंगी कि दिवाली का जो वक्त चुना है नरेंद्र मोदी ने वहां जाकर के खुशियां मनाने का, तो इसके अपने सियासी खतरे भी हैं।
हम्म। हम्म।
ये एक ऐसा वक्त है जहां पर जाकर अगर नरेंद्र मोदी ऐसे कुछ पुख्ता काम करके नहीं आते हैं, ऐसा भरोसा पैदा करके नहीं आते हैं, तो चुनाव के पहले जो भी उनकी चुनावी रैली होगी और उसमें जो वो वादे करेंगे वो सिर्फ सियासी शोशेबाजी बन के जम्मू कश्मीर के लोगों की नज़र में रह जाएगी।
हम्म। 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 ठीक है पंकज जी, आ, आ, मौका भी है, दस्तूर भी है नरेंद्र मोदी के सामने, क्या लगता है कितने हिट साबित हो सकते हैं?
की राजनीति की एक नई परिपाटी है और भाजपा के लोग चाहते हैं कि उसको प्रोत्साहित किया जाए, तो इनकी सोच हो सकती है। प्रधानमंत्री जी को जम्मू कश्मीर के लोगों के पुनर्वास पर ध्यान देना चाहिए। एक लाख करोड़ का नुकसान हुआ, उसकी प्रतिपूर्ति क्षतिपूर्ति करना चाहिए, न कि राजनीति करना चाहिए।
ठीक है, हाँ ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। आ, तो बहुत आ, सारे सवाल थे जिनके जवाब तलाशने की कोशिश हमने इस डेढ़ घंटे में की, Zero Hour के दौरान आ, की श्रीनगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिवाली मनाने जा रहे हैं, इसके क्या मायने हैं पॉलिटिकली भी और भावनात्मक रूप से, साथ ही विकास को लेकर कश्मीर को पटरी पर भी तो लाना है। ये छह तस्वीरें और इनमें रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं उन छह सवालों की। बाढ़ से बदहाली, उसके बाद राहत पैकेज का ऐलान, आ, आसमान से नजर रखी पीएम ने, सेना आ, ने आ, सेना भी भरोसे पर खरी उतरी, श्रीनगर में दिवाली और चुनाव पर नजर।